Hello friends, welcome to this YouTube channel. आज की वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम SSC GD की सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए इसके सेकंड पार्ट को करने जा रहे हैं, जिसमें हम LCM एंड HCF के कुछ क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, आ, हमने एक SSC GD math और रीजनिंग का एक ग्रुप व्हाट्सएप ग्रुप स्टार्ट किया है, ठीक है। उसको आप इस क्यूआर कोड को स्कैन करके ज्वाइन कर सकते हैं। आपने क्या करना है, आपने अपने व्हाट्सएप के कैमरा को ओपन करना है और इस क्यूआर को स्कैन कर लेना है, वहाँ पे डायरेक्टली आपका ग्रुप ओपन हो जाएगा। और आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पे भी टेक्स्ट कर सकते हैं ग्रुप से जुड़ने के लिए। तो चलिए और देरी न करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, the HCF of two zero nine one three four eight five and four eight seven nine is x. इन तीनों का HCF हमें एक्स दिया हुआ है। Find the sum of digits of x. अब जो एक्स की जो डिजिट है, एक्स के जो अंक हैं, उसका योग क्या होगा वो हमें निकालना है, ठीक है। तो ये हिंदी में दिया हुआ क्वेश्चन, ये हमारा क्वेश्चन SSC GD सोलह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को पूछा गया था शिफ्ट थ्री में। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। पहले तो हम क्या करते हैं, इन दो नंबर्स को ले लेते हैं, इनका हम HCF निकालते हैं। तो टू ज़ीरो नाइन वन यहाँ पे three eight sorry three four eight five. तो ये क्लियरली दिख रहा है हमें, ये एक से जाएगा, एक बार जाएगा यहाँ से, तो टू ज़ीरो नाइन वन, यहाँ से पाँच से एक चला गया चार, यहाँ पे आठ अठारह से नौ गए तो नौ है, और यहाँ पे तीन बच गया ना, तीन तीन यहीं पे ऐसे आ गया, और यहाँ पे एक। तो अब क्या करते हैं, सिर्फ निकालने के लिए हम इसको यहाँ लिख देते हैं टू ज़ीरो नाइन वन, ठीक है। अब ये भी इससे एक बार जाएगा वन थ्री नाइन फोर। अब ग्यारह से चार गए तो सात आ गया हमारे पास, अठारह से नौ गए तो नौ, यहाँ पे नौ होगा, नौ से तीन गए तो छः, ये सिक्स नाइन सेवन यहाँ पे जीरो हो जाएगा। अब ये यहाँ पे वन थ्री नाइन फोर है। अब यहाँ से ध्यान से देखो, सात दूनी चौदह होता है, मतलब ये टू टाइम्स चला जाएगा। अब इसको दो से मल्टीप्लाई करके देखते हैं, तो हम इसको हम नियरली सेवन हंड्रेड मान लेते हैं। सात दूनी चौदह होता है, मतलब चौदह सौ आ जाएगा, ये आ गया, ठीक है। अभी ये सात सौ से कितना कम है, तीन कम है, तो इससे छः कम कर देंगे तो कितना आ जाएगा, आ, ये आ गया हमारे पास चार, ये आ गया हमारे पास कितना आ गया, नौ आ गया यहाँ पे, और यहाँ पे तीन, और यहाँ पे एक, तेरह सौ चौरानवे, मतलब ये टू टाइम्स चला गया। तो हमारे पास इन दोनों का HCF क्या आ गया, ये आ गया, ठीक है। इन दोनों का HCF हमारे पास ये आ चुका है। अब अगर हमारे पास ये इन दोनों का HCF है, तो हमें एक तीसरा नंबर ये भी है ना यहाँ पे फोर एट सेवन नाइन, तो इन दोनों का HCF निकालते हैं, सिक्स नाइन सेवन फोर एट सेवन नाइन। अब यहाँ पे देखो लास्ट में सात है और यहाँ पे नौ है। सात को कितनी बार गुणा करेंगे कि नौ आ जाए? अगर सात को हम सात से गुणा करते हैं तो लास्ट में नौ आता है हम हमारे पास, ये तो हमें पता है। तो हम क्या करते हैं, इसको सिक्स नाइन सेवन को सात से गुणा कर देते हैं। सात सता उनचास, नौ चार आ गया, सात नाइन तिरसठ, तिरसठ और चार सिक्सटी सेवन, सात छः, सात छः बयालीस और छः अड़तालीस, तो चार आठ सात नौ आ गया ना हमारे पास। कितनी बार गया ये? सात बार गुणा करने पर चला गया। अभी अगर ये इससे पूरा कट रहा है, ठीक है, यहाँ पे जीरो आ जाए, इसका मतलब क्या है, हमारा hcf यही है। तो सिक्स नाइन सेवन हमारा hcf है, ठीक है। तो हमारे पास hcf आ चुका है अभी सिक्स नाइन सेवन। तो हमें क्या करना है, अभी इसका जो x के अंकों का योगफल है वो निकालना है। तो योगफल का मतलब सीधा इनको आपस में जोड़ देना है। तो छः जमा नौ जमा सात, तो कितना होता है, नौ छः पंद्रह और सात बाईस। तो हमारे पास बाईस आ गए इनके अंकों का योग। तो कौन सा ऑप्शन है यहाँ पे बाईस, ऑप्शन बी बाईस हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया हमारे पास, the sum of two numbers is three four two and their HCF is nineteen, total numbers of such pairs of number is. अब हमारे पास क्या है, दो संख्याओं का योगफल तीन सौ बयालीस है, तो योगफल हमारे पास आ गया, हमें पता है तीन सौ बयालीस, और उनका hcf क्या है, उन्नीस है। तो ऐसी संख्याओं के कितने युग्म बनाए जा सकते हैं। अब अगर उन्नीस किसी का hcf है तो हमारे पास दो संख्याएं हैं, तो इसका मतलब एक संख्या होगी उन्नीस एक्स और दूसरी संख्या होगी उन्नीस वाई, ठीक है, क्योंकि hcf उन्नीस है ना, तो उन्नीस के मल्टीपल में ही हमारे पास संख्याएं होंगी। अभी इन दोनों संख्याओं का योगफल कितना है, तीन सौ बयालीस है। तो अब हम क्या करते हैं, उन्नीस यहाँ से कॉमन निकाल लेते हैं और x प्लस वाई बराबर तीन सौ बयालीस, ठीक है। अब उन्नीस को दूसरी साइड ले जाते हैं तो x प्लस वाई क्या हो जाएगा, तीन सौ बयालीस बटा उन्नीस। इसको काटते हैं यहाँ से, उन्नीस को एक बार करेंगे गुणा तो उन्नीस आएगा, और उन्नीस और कितने चौंतीस होते हैं, नौ और पाँच कितने होते हैं, चौदह, तो कितना पंद्रह होगा ना यहाँ पे, तो ये वन फिफ्टी टू आ जाएगा। अब कितनी बार गुणा करेंगे कि वन फिफ्टी टू आ जाए, तो इसको आठ से गुणा करके देखते हैं, क्योंकि नौ आठ होता है सेवेंटी टू, तो उन्नीस गुणा आठ करते हैं तो बी आठ एक सौ साठ होता है, और हाँ ये वन फिफ्टी टू आ जाएगा। मतलब इससे कितनी बार जाएगा ये, अठारह बार। इसका मतलब x प्लस वाई की वैल्यू कितनी है, अठारह है। अगर एस एक्स प्लस वाई की वैल्यू अठारह है, हमने अब क्या करना है, ऐसे जोड़े बनाने हैं जिसका योग अठारह है और जो नंबर हो वो आपस में को प्राइम हो, मतलब उनका hcf एक होना चाहिए। तो कौन से होंगे इसमें, अभी एक होता है सात और ग्यारह का जोड़ा, ठीक है। एक तो आ गया हमारे पास सात और ग्यारह, दूसरा क्या होगा एक और सत्रह, उसके बाद तीसरा बनता है आपका पाँच और तेरह का, ठीक है। तो ये हमारे पास तीन ही ऐसे जोड़े बनेंगे जो कि इसको सेटिस्फाई करते हैं। तो हमारे पास कौन सा ऑप्शन होगा राइट आंसर? ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा तीन। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं आप। क्वेश्चन नंबर तीन क्या दिया हमारे पास, the HCF of 273, 312 and 351 is x, then x lies between the values. अब हमारे पास तीन संख्याओं का hcf मान लो x है, तो x किसके बीच में होगा, किन किन संख्याओं के बीच में होगा, ये हमने निकालना है। ये SSC GD 2021 का क्वेश्चन है। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। अब hcf निकालने के लिए हमने पहले भी एक मेथड देखा, तो उसको उसी को हम ट्राई करते हैं। टू सेवन थ्री को इधर लिखते हैं और बड़ी संख्या को अंदर लिखते हैं थ्री वन टू को। तो इसको अब एक बार करेंगे तो क्या आएगा टू सेवन थ्री, और यहाँ पे बारह से तीन गए नौ आ गए, और यहाँ पे कितना है, यहाँ पे दस है, दस से सात गए तो तीन, थर्टी नाइन, और यहाँ पे टू सेवन थ्री को अंदर लिख देते हैं। अब इससे कितनी बार जाएगा ये, उनतालीस को हम सात से ट्राई करते हैं क्योंकि ये लास्ट में तीन है ना यहाँ पे, तो नौ सता तिरसठ, तीन बचा छः, सात तीन इक्कीस, छः सत्ताईस, तो आ गया सीधा हमारे पास सात बार गुणा करने के बाद। तो इसका hcf तो थर्टी नाइन हो गया। उसके बाद हम थ्री फिफ्टी वन को डायरेक्टली डिवाइड कर देते हैं इससे थर्टी नाइन से, तो कितनी, अब यहाँ पे लास्ट में क्या है देखिए, यहाँ पे एक है, तो एक कब आता है जब नौ को नौ से करते हैं तो नौ नाइन इक्यासी होता है, तो थर्टी नाइन इंटू नाइन करते हैं, इक्यासी एक बचा आठ, नौ तीन सत्ताईस और आठ पैंतीस, तो ठीक है थ्री फिफ्टी वन डायरेक्टली आ गया। इसका मतलब इनका hcf क्या है, थर्टी नाइन ही आ गया हमारे पास। अगर थर्टी नाइन hcf है तो ये किसके बीच में लाई कर रहा है, पच्चीस और तीस के बीच में तो है नहीं, पैंतीस और चालीस के बीच में है ना थर्टी नाइन। यहाँ पे देखिए ये भी इसमें भी नहीं होगा और इसमें भी नहीं होगा, तो कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया हमारे पास, the LCM of two positive numbers is thirteen times their greatest common factor. मतलब lcm जो है ना बराबर तेरह गुणा hcf है। The sum of HCF and LCM is two fifty two. HCF sorry HCF जमा lcm बराबर थ्री फिफ्टी टू है, टू फिफ्टी टू है, ठीक है। If one of them is fifty four, अगर उनमें से एक फिफ्टी फोर है, then find the other number. एक नंबर मान लो एक्स है, एक नंबर वाई है, अगर ये फिफ्टी फोर है तो इसको निकालना है हमने। तो देखते हैं इसको अभी। lcm और hcf के बीच में रिलेशन हमारे पास दिया हुआ है। lcm को तेरह गुना hcf रख देते हैं, तो यहाँ पे lcm है ना, hcf।
जमा थर्टीन hcf बराबर टू फिफ्टी टू। अब यहाँ पे फोर्टीन hcf आएगा, टू फिफ्टी टू आ गया, hcf क्या हो जाएगा two fifty two divided by fourteen. तो एक से जाएगा यहाँ पे कितना बचेगा ग्यारह, और आठ से जाएगा तो एक सौ बारह आ जाएगा, मतलब hcf कितना है बराबर अठारह आ गया। अब hcf को यहाँ पे रखो तो lcm आ जाएगा, ठीक है, lcm क्या हो जाएगा तेरह गुणा अठारह। अब हमारे पास lcm hcf आ गया है, ठीक है, lcm और hcf यहाँ पे दोनों आ गए हमारे पास। तो हम इसको कैसे करेंगे, अभी हमें पता है दो संख्याओं का गुणनफल क्या होता है lcm गुणा hcf। तो एक संख्या हमारे पास क्या है फिफ्टी फोर है ना यहाँ पे, तो फिफ्टी फोर गुणा अदर नंबर एक्स मान लो बराबर lcm तेरह गुणा अठारह, hcf कितना है अठारह आया था ना, अठारह ही है, ठीक है। तो एक्स क्या हो जाएगा तेरह गुणा अठारह गुणा अठारह बटा चौवन आ जाएगा, अठारह तीन चौवन होते हैं, तीन छिका अठारह होता है, तो तेरह छिका अठहत्तर मतलब सेवेंटी एट आ जाएगा हमारे पास, ऑप्शन बी राइट आंसर हो गया, ठीक है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया हमारे पास, two numbers LCM and HCF are respectively twenty five and one fifty, if one of those numbers is fifty then what will the sum of both the numbers. अब हमें पता है कि क्या होता है, दो संख्याओं का गुणनफल क्या होता है, x गुणा y क्या होता है, lcm गुणा hcf होता है। तो दो संख्याएं मान लो, इसमें से एक नंबर हमारे पास दिया हुआ है पचास है, दूसरा नंबर x मान लो, और lcm कितना है पच्चीस, सॉरी यहाँ पे lcm एक सौ पचास होना चाहिए ना, एक सौ पचास लिख देते हैं यहाँ पे। तो इसमें से हमने निकालनी वैल्यू x की दूसरे नंबर की, पच्चीस गुणा एक सौ पचास बटा पचास, तो ये तीन बार चल जाएगा और यहाँ पे दूसरा नंबर सेवेंटी फाइव आ जाएगा। अब यहाँ पे क्या पूछा गया, what will be the sum of both the numbers. अब इनका सम क्या होगा, सेवेंटी फाइव प्लस फिफ्टी का सम क्या होगा, पाँच सात पाँच बारह एक सौ पच्चीस, तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो गया हमारा एक सौ पच्चीस। अगला क्वेश्चन देखते हैं, find the ratio of the LCM of first four prime numbers to the HCF of first three composite number. तो पहली चार अभाज्य संख्याएं लिख लेते हैं पहले। अभाज्य संख्याएं कौन कौन सी, पहली चार, दो तीन पाँच और सात, इनका हमने lcm निकालना है, ठीक है। तो इनका lcm क्या होगा, आ, इसको आपस में गुणा कर दो और इसको आपस में गुणा कर दो, तो सात तीन इक्कीस और पाँच दूनी दस, दो सौ दस आ गया। उसके बाद hcf निकालना है first three composite number. First three composite number कौन कौन से होते हैं, पहली तीन भाज्य संख्याएं चार छः और आठ। तो इसका hcf क्या होगा, चार होता है दो गुणा दो, छः होता है दो गुणा तीन और आठ होता है दो गुणा दो गुणा दो, मतलब इनका hcf क्या आएगा, दो ही आएगा। तो इनके बीच में रेशो निकालनी है हमने, तो लिख देते हैं एक सौ, सॉरी दो सौ दस रेशो दो, मतलब ये दो से कट जाएगा ना।
तो क्या हो जाएगा, 105 दूनी 210 और एक आ जाएगा, तो मतलब one zero five is to one हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए राइट आंसर है, ठीक है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही था। मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर करें, साथ ही इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ऐसी बेहतरीन वीडियोस को देखने के लिए। मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।